Hello everyone, good evening, welcome to my channel. I hope बहुत बढ़िया होंगे आप सभी। और मार्च की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी क्योंकि एग्ज़ाम्स बहुत आने वाले हैं पास में। और हम चल रहे हैं लास्ट यूनिट पे और क्लास रहेगी हमारी सिक्स्थ यूनिट है हमारी नाइन्थ और चैप्टर रहेगा वोकेबलरी। ये लास्ट है और इससे रिलेटेड जो worksheet है वो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है, टेस्ट पेपर भी अपलोड है, बस ये लास्ट रह गया है। इसके बाद शायद मैं सेकंड की स्टार्ट करूँ, तो आप बता देना अगर कुछ और चाहिए हो एट्थ का या कॉम्प्रिहेंशन वगैरह चाहिए हो आपको तो आप बता देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले दिया हुआ है सिनोनियम्स। सिनोनियम्स का मतलब होता है सेम वर्ड, सिमिलर मीनिंग, ठीक है। ऐसे से याद करना सिनोनियम और ऐसे से ही सेम और ऐसे से ही सिमिलर। अगर हिंदी में पूछे तो इसका मतलब हो जाता है पर्यायवाची। पर्यायवाची शब्द जो हम किया करते थे ना हिंदी वाली मैम के डर से याद, वो वाले। ये आपको बहुत सारे दिए हुए हैं, आप इनको कर लेना। हम चलते हैं एक्सरसाइज पे। ये दिया हुआ है complete the sentences using the suitable synonym of the word given in the bracket. जो आपको ब्रैकेट में दिया हुआ है ना उसका मीनिंग भी वही है और उसी से सेम हमने बॉक्स में से भी हमने टिक करना है। Choose the answer from the box, बिल्कुल सेम मीनिंग वाला वो हमने टिक कर देना है। फर्स्ट देखिए, she has expressed her dash to come with us on the trip. मतलब कि उस लड़की ने कुछ ऐसा एक्सप्रेस किया ट्रिप पर जाने के लिए, तो इसके अंदर क्या आया, अनविलिंगनेस। अनविलिंगनेस हो गया ये। और इसका मतलब होता क्या है, अगर अन हटा दो ना तो ये तो विलिंग, मतलब कि मेरी इच्छा है। अब इसने कह दिया कि अनविलिंगनेस, तो इसका हो गया अनिच्छा, इसको बोलेंगे हम अनिच्छा, कि मेरी इच्छा ही नहीं है। तो ये इसका रहेगा लास्ट वाला, ये बिल्कुल इसको फिट बैठता है, इससे कर लोगे। स्पेलिंग रहेगी R E L U C T A N C E. Second है पेशेंट कंडीशन माइट फर्दर, जो सी स्वास्थ्य है उसका, रोगी का, वो क्या होता जा रहा है, W O R S E N. इसका मतलब होता है बदतर, और भी बिगड़ता जा रहा है, और इसीलिए मैंने इसका मीनिंग ले लिया ये वाला। इसका मतलब भी क्या होता है, बिगड़ना। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। फिर I am sure it was his deliberate मैंने फिल किया है और यहाँ पर दिया हुआ है ये वाला वर्ड, तो क्या मीनिंग होता है अब इसका? इसका मीनिंग होता है जानबूझकर, जान बूझ कर किया जाने वाला काम। ये देखो ये ट्रबल का भी जिक्र हुआ है, तो ये डेलिबरेट ही होता है।
फोर्थ में दिया हुआ है आपको we like our English teacher a lot, her classes are always engaging मैंने फिल किया और यहाँ पर हो गया इंटरेस्टिंग। इंटरेस्टिंग का और अंगेजिंग का मतलब क्या हो जाता है, वो अपने साथ इन्वॉल्व कर लेती है, ठीक है, मतलब पसंद होने लग जाती है। उसी के अंदर अंगेजिंग का मतलब उलझना भी होता है। अब हम क्लास में बैठे हुए उलझ तो सकते नहीं है, लेकिन हाँ वो जो सा फ्लो चल रहा है ना, तीस मिनट का लेक्चर होता है ना, तो हम दस मिनट में बोर नहीं हो सकते, तो बेल होने तक भी हम टिके रहते हैं, उसी के अंदर उलझे रहते हैं, इंटरेस्ट लेते रहते हैं, हमारा प्लेजर होता रहता है एज ए स्टडी व्यू से। फिफ्थ में है ही राइट्स इन आ, यहाँ पर दिया हुआ है क्लियर और मैंने ये फिल कर दिया L U C I D, लेकिन इसका मतलब होता है आपका स्पष्ट अर्थ में, बिल्कुल क्लियर, इसका मतलब भी यही होता है। फिर है सिक्स में this use to be a busy street, भाई बहुत ज़्यादा बिजी है ये वाली गली, तो इसका मैंने फिल कर दिया बस्टलिंग, इसका मतलब होता है हमारा हलचल, जिस गली में रौनक रहती है ना, हलचल रहती है, वो वाला हो जाएगा ये वाला स्ट्रीट, बिजी स्ट्रीट। सेवन्थ है our city is slowly getting, अब इसका मतलब क्या होता है जो मैंने यहाँ पर किया, इसका मतलब होता है कुख्यात, ठीक है। एट्थ है हमारा शाइनेस, और इसके अंदर जो मैंने फिल किया है इनहिबिशन, इसका मतलब होता है निषेध, मतलब कि मनाही किसी चीज़ को लेकर के। नाइन्थ में है I M B I B E, इसको, इसका मतलब होता है पी लेना, मतलब कि ड्रिंक, ओके। लास्ट रहेगा इन्फ्यूरेट, इसका मतलब होता है एंगर, गुस्सा होना, या फिर आ, क्या लगा लोगे आप, क्रोध लगा लो, क्रोधित होना, क्रोधित करना, ठीक है, इस तरह से हो जाएगा इसका मतलब। अब हम करेंगे एंटोनियम्स। एंटोनियम्स होते हैं हमारे विलोम शब्द, मतलब कि अपोजिट वर्ड, उसका उल्टा। ये सारे के सारी थ्योरी दी हुई है आपको, आप कर लेना। और हम चलते हैं नेक्स्ट पेज पे, और इसमें दिया हुआ है replace the underline word with their antonym to correct these sentences. Antonym fill करने मतलब कि इसका उल्टा होना चाहिए, उसका मीनिंग सेम वही नहीं होना चाहिए। फर्स्ट है ओबेडेंट का, जैसे हम एप्लीकेशन के लास्ट में लिख देते ना यूअर्स ओबेडेंटली, आपका आज्ञाकारी शिष्य है, तो वो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, अनरूली।
फिर है इसका भी आ जाएगा सी, मिस इन्फॉर्मेशन, और इसका भी सी रहेगा। स्टार्टिंग के तीनों का सी रहेगा। फोर्थ में हो जाएगा बी, फिफ्थ में हो जाएगा ए, सिक्स्थ में है सी, सेवन्थ में है बी, और एट्थ में है सी, नाइन्थ में ए, टेंथ में सी। तो ये हो गया हमारा page number one hundred forty one complete. और हिंदी आप कर लेना, एक्सप्लेनेशन आपकी बुक में अच्छी तरह से दी हुई है। मेरा मतलब गला बहुत ज़्यादा ख़राब है आज, इसीलिए थोड़ा एक्सप्लेन कम होगा। अब आगे हैं हम होमोफोन के ऊपर। होमोफोन का मतलब होता है only sound same, only sound same. आपकी स्पेलिंग अलग मिलेगी और उसका मीनिंग भी अलग मिलेगा, लेकिन सिर्फ और सिर्फ बोलने का तरीका साउंड वाला वो आपका सेम रहेगा। एक एग्जांपल दूँ, ये होता है B A T bat, bat means बल्ला, जो बच्चे खेलते हैं ना, बड़े भी खेलते हैं, विराट कोहली। तो ये हो गया बैट, ये होता है चमगादड़, ठीक है। तो अब ये देखो बैट और बैट, इसकी सिर्फ साउंड सेम है, मीनिंग अलग हो जाएगा, स्पेलिंग भी अलग। ओके, मैंने होमोनियम बता दिए, स्पेलिंग सेम कर दी थी, आप स्पेलिंग भी अलग कर देना, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं हम, one of the word in each of the sentences is incorrect. एक इनकोरेक्ट है और रिप्लेस करना है होमोफोन, मतलब कि साउंड में सेम होना चाहिए बस। फर्स्ट आपका टी ओ ई डी, यहाँ पर आ जाएगा टी ओ डब्ल्यू, मतलब कि साउंड साउंड सेम होनी चाहिए, ओके। फिर यहाँ पर जो सा ये वाला वर्ड था इसका आ जाएगा H O R D E. Third में हम इसको चेंज करेंगे, यहाँ पर हो जाएगा ए I S L E. और फोर्थ में रहेगा, किसको चेंज किया इसने, इसको बेयर को, B E A R. Fifth में लास्ट वाले को किया है इसने change, P R E Y. Eighth में है कॉर्नर, कॉर्नर को सी ओ आर डी, नहीं इसको किया है कर्ड को, जो हमारे सर्कल में जीवा होती है, मतलब कि ये सर्कल जो सेंटर से नहीं जाती वो कर्ड हो गई। यहाँ पर स्टेशनरी में ए की जगह ई कर दिया, और यहाँ पर इसने किया है एस ओ एल ई।
यहाँ पर सी ई डबल एल कर देना, ठीक है। अब होमोफोन करेंगे वेट का। फर्स्ट है वेट। वेट मैंने होता है इंतज़ार करना, लेकिन ये वाला वेट होता है वजन। ये स्टेयर, ये वाला भी स्टेयर, ये बाय, ये बाय मतलब खरीदना। ये पीस हो गया, ये सीरियल हो गया, डेज हो गया, सोर, देयर, राइट, हर्ड, साइट और मेयर, ये आप देख लेना। अब हम करेंगे होमोनियम। इसके अंदर क्या होता है, हमारी साउंड भी सेम होती है, स्पेलिंग भी सेम होती है, मीनिंग अलग अलग होता है। करते हैं चलो। E part complete e sentences pair. Pair होते हैं हमारे जोड़े। I know you are quite bright but you need to study. मुझे पता है आप ब्राइट स्टूडेंट हो, लेकिन आपको फिर भी स्टडी की ज़रूरत है। और दूसरा जो सा ब्राइट होता है चमकीला, ये हमारी सनलाइट के बारे में बोला गया है, सूर्य की रोशनी के बारे में। सेकंड हो जाएगा स्केल, स्केल। थर्ड है हमारा फेयर, फेयर। ये पाउंड, पाउंड, मिनट, फिर मिनट हो जाएगा इसका। और ये F I R M, F I R M कर देना, क्योंकि मेरे को अभी कॉल अटेंड करनी है। आप फटाफट आंसर देख लीजिए, मेरी भावनाओं को समझिए, नहीं तो डांट ज़्यादा पड़ जाएगी मुझे। एफ पार्ट में फर्स्ट में कर देना डील विद, सेकंड में गेट्स अवे विद, थर्ड में लेट और डाउन, फोर्थ में हैंड इन, फिफ्थ में काउंट और इन, और फिर हो जाएगा डील्स इन। इसमें है bring about, setup, add up, look forward to. Subscribe जरूर कर देना अपने क्लास वाले ग्रुप में, स्टूडेंट के ग्रुप में, ठीक है। ये सिमिलीज आ गई जो कैसे पहचानी जाती है, एज से और लाइक से पहचानी जाती है। तो हार्ड, हार्ड कैसे होना चाहिए, नेल की तरह। लाइट कैसे होना चाहिए, फैदर पंख की तरह। फ्रेश कैसा होना चाहिए, डेजी फ्लावर की तरह। ब्राइट कैसा होना चाहिए, सूर्य की तरह। कूल कैसा होना चाहिए, खीरे की तरह। ब्लाइंड अंधा, बैट की तरह। और ये फोक्स हो जाएगा। और ये जिद्दी कैसा होना चाहिए, एम यू एल ई। और हैवी होना चाहिए लीड, और गहरा समुद्र की तरह। ओल्ड पुराना पहाड़ियों की तरह। क्लियर होना चाहिए डे की तरह। ये लाइटिंग, ये रोजर, ये ग्रेव कब्र की तरह। भाई शांति होनी चाहिए। और बहादुरी लायन की तरह होनी चाहिए। स्टेट एरो की तरह होना चाहिए। और क्लीन होना चाहिए विसल की तरह। और ये ओ ए की, और ये रैक हो गया। ये हमारी सिक्स क्लास खत्म होगी। स्क्रीन शॉट लेना तो ले लेना, सब्सक्राइब जरूर करके जाना। Okay, good night.